This is Neeraj and you watching Qtricks 2.0। स्वागत है आप सभी का आज के इस क्लास में, आज के इस सेशन में। आज है डे 73 uttarakhand deled प्रवेश परीक्षा 2024 का। आज 73rd डे है, यानी maths में हम लोग आज 50 अपॉन 50 क्वेश्चंस जो हम कर रहे हैं, हमारा जो टारगेट है कि maths में हम 50 में से 50 नंबर लेके आएंगे, उसका आज 73rd डे है। previous year questions बहुत जल्दी खत्म होने वाले हैं, मतलब लगभग लगभग 4 ईयर के पेपर्स में करवा चुका हूँ आप लोगों को। तो अराउंड आज जो है उसकी लास्ट क्लास है। एक और पेपर मेरे पास बचा हुआ है अभी previous year का, वो मैं कराऊंगा। उसके बाद रेगुलर maths की आपकी क्लासेस चलेंगी। तो नोटिफिकेशन आने ही वाला होगा, अक्टूबर ख़त्म होने वाला है, तो होपफुली अक्टूबर के एंड तक तो पिछले बार आ गया था, इस बार भी उम्मीद करते हैं कि नोटिफिकेशन जल्दी ही आने वाला होगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। अगर किसी को बेसिक maths पढ़नी है तो जो टॉपिक वाइज क्लासेस के लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। अगर आप में से कोई चाहता है मुझसे लाइव maths पढ़ना, बिल्कुल अपने डाउट्स पूछने के साथ साथ maths पूछ पढ़ना, बेसिक maths पढ़ना, तो कमेंट सेक्शन में अपनी ईमेल आईडी के साथ कमेंट कर सकता है और मुझे बता सकता है, हमारी टीम को बता सकता है, और फिर हम आपसे कांटेक्ट करेंगे और आपको बताएंगे कैसे आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है हमारा ये है under root three plus under root two upon under root three minus under root two का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। ठीक है, यानी इस पूरे का भी अंडर रूट निकालना है। तो इस पूरे का अंडर रूट निकालने से पहले हमको इसको सॉल्व करना आना चाहिए, है ना। हम पहले इसको सॉल्व करेंगे, तो इसको कैसे सॉल्व करना है चलिए देखते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है आपका under root three plus under root two और नीचे लिखा हुआ है under root three minus under root two. ठीक है, अब ये है क्लास नाइन्थ का क्वेश्चन। नाइन्थ में एक टर्म होता है रेशनलाइजेशन, हिंदी में कहते हैं हर का परिमेयकरण करना। हर का परिमेयकरण या रेशनलाइजेशन का मतलब ये होता है कि जो डिनोमिनेटर है, जो हर है, उसमें से अंडर रूट को हटाना। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, जैसे under root three plus under root two है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे under root three plus under root two से ऊपर भी और नीचे भी। अब ये जो प्लस आया है यहाँ पे, ये प्लस ये वाला नहीं है, ऊपर वाला नहीं है, नीचे वाला है। यानी नीचे डिनोमिनेटर में जो भी होगा उसके सिंबल को रिवर्स करके, यानी अगर वो माइनस है तो यहाँ प्लस लिख दिया और यहाँ अगर प्लस है तो यहाँ माइनस कर दिया, ऐसे करके हमें मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, और ध्यान रखिएगा कि जो ये प्लस है ये आपका अगर यहाँ पे कुछ और भी नंबर हो सकता है, मतलब इसका इससे कोई लेना देना नहीं है, जो ये वैल्यू आई हुई है वो डिनोमिनेटर से आई हुई है। अब सबसे पहले क्या करेंगे, अगर हम ध्यान से देखें तो अगर हम यहाँ पे ब्रैकेट लगाते हैं तो हम देखेंगे कि ऊपर क्या हो रहा है, under root three plus under root two into under root three plus under root two, यानी under root three plus under root two का होल स्क्वायर। क्या हो रहा है यहाँ पे, under root three plus under root two का होल स्क्वायर, और नीचे क्या है, a minus b a plus b. अब एक फॉर्मूला होता है a minus b into a plus b is equals to A square minus B square, है ना, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर हम कंसिडर करेंगे जो ए है वो रूट थ्री है और जो बी है वो रूट टू है, तो यानी ए स्क्वायर यानी रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे रूट थ्री का स्क्वायर माइनस रूट टू का स्क्वायर, ये हो गया। अब इसको आगे सॉल्व करने के लिए यहाँ पे हम एक लाइन खींचते हैं और यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो ऊपर हम इसको नहीं छेड़ेंगे, इसको हम यही रहने देंगे under root three plus under root two का होल स्क्वायर, ठीक है। और अपॉन अगर हम करेंगे तो अंडर रूट थ्री का स्क्वायर क्या होता है, थ्री होता है, और अंडर रूट टू का स्क्वायर क्या होता है, टू होता है। तो ये तो वन हो गया, तो नीचे का नंबर हट गया, यानी जो हमारा वैल्यू बचा वो बचा root three plus root two का स्क्वायर। और इस पूरे का हमें क्या निकालना है, इस पूरे का हमें अंडर रूट निकालना है। ये हमने अंडर रूट निकाल दिया, तो आपको पता है कि अंडर रूट से ये स्क्वायर जो है क्या हो जाता है, एक्चुअली कैंसिल आउट नहीं होता, लेकिन मैथमेटिकली जब हम सॉल्व करते हैं तो इससे आपका नहीं रहता है ना। तो टू और अंडर रूट आप कह सकते हो कि कैंसिल आउट हो जा रहा है, तो आपका आंसर बचेगा under root three plus under root of two, यानी जो आपका आंसर होगा यहाँ पर वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, वन फोर्टी टू क्वेश्चन है हमारे सामने, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। चलिए विजिबल होगा सबको। देखिए अब इन क्वेश्चंस में आपको घबराना नहीं है। सबसे पहला काम हमें क्या करना है, सबसे पहला काम हमें नीचे से सॉल्व करना है, इसको शुरू करना है। तो सबसे नीचे है, पहले इसको सॉल्व करेंगे हम, ठीक है। सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे, ठीक। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप क्या लिखा हुआ है, three plus one by three, यानी थ्री थ्री ज़ा नाइन और वन टेन अपॉन थ्री हो गया। ये कितना हो गया, टेन अपॉन थ्री हो गया। यानी इस पूरे की जगह पे हम टेन अपॉन थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। इस पूरे की जगह पे हम लोग टेन अपॉन थ्री लिख सकते हैं। तो अब लिखते हैं टेन अपॉन थ्री कैसे लिखेंगे, देखिए ये मैंने इसको हटा देता हूं मैं, ठीक है। देखिएगा ध्यान से देखिएगा, मैं यहीं पे सॉल्व करूंगा पूरा क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ टेन अपॉन थ्री, इसकी जगह पे हम टेन अपॉन थ्री लिख सकते हैं। तो अभी टेन अपॉन थ्री मैंने लिखा, तो टेन अपॉन थ्री लिखते ही ये one upon ten upon three हो गया। यानी इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है one divided by ten upon three हो गया, ये one divided by ten upon three हो गया। एक सेकंड दीजिएगा मुझे, गिव मी अ मिनट, इसको मैं और वाइट कर देता हूँ। चलिए अब ठीक हो गया, ठीक है ना। तो one upon ten upon three का मतलब ये हो गया, और आपको पता है कि इस डिवाइड के सिंबल को चेंज करके हम थ्री बाई टेन लिख सकते हैं। तो यानी one upon ten upon three इस पूरे की जगह पे अब हम क्या लिख सकते हैं, इस पूरे की जगह पे अब हम क्या लिख सकते हैं, थ्री अपॉन टेन लिख सकते हैं। तो इस पूरे की जगह हम क्या लिख देंगे, थ्री अपॉन टेन लिख देंगे। इतना समझ में आया नहीं आया? तो मैं इसको फिर से इरेज कर रहा हूँ और यहाँ पे यानी इस पूरे की जगह पे मैं क्या लिख दूंगा, थ्री अपॉन टेन लिख दूंगा। इतना क्लियर है? तो यहाँ पे लिखा मैंने थ्री अपॉन टेन, समझ में आया? इतना क्लियर है ना? क्लियर है? चलो जी, अब फिर से क्या आ गया, three plus three upon ten आ गया। तो three plus three upon ten कितना होता है, दस तिया तीन, थर्टी, थर्टी थ्री अपॉन टेन हो जाएगा। यानी ये हो जाएगा, इस पूरे को अगर हम सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा थर्टी थ्री अपॉन टेन और ये थ्री यहाँ से रिमूव हो जाएगा, तो ये हो गया थर्टी थ्री अपॉन टेन। अब फिर से उसी कंडीशन पे हम आ गए कि वन अपॉन क्या लिखा है, one upon thirty three upon ten. तो one upon thirty three upon ten क्या होगा, टेन अपॉन थर्टी थ्री करके दिखा देता हूं मैं, यानी one divided by thirty three upon ten है ना, तो ये हो जाएगा वन one into ten upon thirty three, यानी टेन अपॉन थर्टी थ्री बचेगा। इतना क्लियर है नहीं है सबको? तो यानी one upon thirty three upon ten को हम लिख सकते हैं क्या, लिख सकते हैं यहाँ पे टेन अपॉन, एक second, ten upon thirty three. अब फिर से सॉल्व करेंगे, यानी three plus ten upon thirty three को सॉल्व करेंगे, यानी थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइनटी नाइन, नाइनटी नाइन और कितना हो गया नाइनटी नाइन और टेन कितना हो गया वन जीरो नाइन, यानी आपका कितना हो जाएगा one zero nine upon thirty three हो जाएगा और ये यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। यानी इस पूरे को जो नीचे बचा था उस पूरे को सॉल्व करके हमने लिख दिया one zero nine upon thirty three. ठीक हो गया, क्लियर है। अगर किसी को इसमें डाउट हो रहा है कि सर आपने इरेज करके लिख दिया, तो वन बाई वन आप करके देखना, आपसे हो जाएगा। अब हम उस ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे अलग से। तो ऊपर वाले को सॉल्व करने के लिए जो मैंने यहाँ पर रफ वर्क किया है, पहले मैं उसको इरेज कर देता हूँ। ठीक है, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स और one seven upon three minus eleven one ज़ा इलेवन और टू थर्टीन अपॉन इलेवन। ठीक है, तो इसको अलग से सॉल्व कर देंगे तो एलसीएम हो जाएगा आपका थर्टी थ्री, तो हो जाएगा थर्टी थ्री हो गया एलसीएम, तो इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन माइनस इलेवन थ्री ज़ा थर्टीन थ्री ज़ा आपका थर्टी नाइन हो जाएगा। तो सेवेंटी सेवन में से थर्टी नाइन आपको माइनस करना होगा, तो नौ और आठ सत्रह, छः में से तीन गया तीन, यानी आ गया थर्टी एट अपॉन थर्टी। यानी इस ऊपर वाले की जगह, इस पूरे की जगह जो है हम लोग लिख सकते हैं क्या, thirty eight upon thirty eight upon thirty three divided by one zero nine upon thirty. अब इस डिवाइड के सिंबल को फिर से चेंज करेंगे, thirty eight upon thirty three into thirty three upon one zero nine. ठीक है, थर्टी थ्री से थर्टी थ्री कट गया, अब आठ, ये आपका आंसर आ जाएगा thirty eight upon one zero. ठीक है, क्लियर है, इतना समझ में आया? तो आंसर आपका क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे आपका आंसर होगा। किसी को उम्मीद करता हूँ किसी को कोई डाउट नहीं होगा। तो एक बार देखो समझ में आया ना हमने क्या किया यहाँ पे, कोई दिक्कत तो नहीं है ना किसी को? अगर प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं एक बार दोबारा से आपको सारी चीज़ें दिखा देना। देखो सब मैंने हटा दिया यहाँ से। तो इस पूरे के लिए सबसे पहले हमने क्या किया, पहले मैंने इस पोर्शन को सॉल्व किया, फिर इस पूरे को सॉल्व किया, फिर इस पूरे को सॉल्व कर दिया। मतलब इस पूरे को एक एक करके सॉल्व करके नीचे से ऊपर की तरफ गए और कन्वर्ट कर दिया उसको one zero nine upon thirty three में, और ऊपर वाले को सॉल्व किया तो आया हमारा thirty eight upon thirty three, फिर सॉल्व कर दिया, आंसर आ गया हमारा thirty eight upon one zero nine. Clear है? इतना आसान क्वेश्चन है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा वन जीरो जीरो वन की पावर two zero eight plus one zero zero two का अंतिम अंक कौन सा होगा? अंतिम का मतलब यूनिट डिजिट है ना, जो पहला डिजिट होता है वो क्या होगा, कहने का मतलब ये है। तो कैसे करेंगे सॉल्व, देखो तो हो गया वन जीरो जीरो वन। अब किसी भी नंबर, कोई भी नंबर जिसका यूनिट डिजिट वन है, जिसका यूनिट डिजिट वन है, ठीक है, यूनिट डिजिट वन है, इसको अगर आप स्क्वायर करोगे, कोई भी नंबर जिसका यूनिट डिजिट वन है उसको स्क्वायर करो या उसकी पावर कितना भी लिखो, उसको कितने बार भी मल्टीप्लाई करो, उसका जो भी यूनिट डिजिट रहेगा वो वन ही आएगा, हमेशा हमेशा वन आएगा। जैसे मान लो मैंने एक नंबर लिखा तीन सौ इक्कीस, ये वन है ना, तो फिर आपको 321 से गुणा कर लो इसको, तो वन वन ज़ा वन ही आएगा। फिर जो भी नंबर है उसको फिर उससे गुणा कर लो, 321 से गुणा करो तब भी वन ही आएगा। यानी अगर यूनिट डिजिट वन है तो कभी कितना भी स्क्वायर करो तो वन ही आना है। यानी इस पूरे की जो वैल्यू होगी, इस पूरे की वैल्यू तो हमको नहीं पता, लेकिन इस पूरे वैल्यू का जो यूनिट डिजिट होगा, जो अंतिम अंक होगा, वो हमको पता होगा कि वन होगा, है ना। तो जो भी होगा आगे हमको नहीं पता। अब इसमें आप वन जीरो जीरो टू जोड़ोगे दो और एक तीन ही नीचे आएगा, यानी हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर। क्लियर है इतना समझ में आया? चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा 27 to the power x is equal to nine upon three to the power x, तो x का मान ज्ञात करिए। आसान क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं कैसे करना है। 27 to the power x is equal to nine upon three to the power x, तो x का मान क्या होगा ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। और क्रॉस मल्टीप्लाई ऐसा करना है कि इस थ्री को इधर लेके जाइए, नाइन को इसी जगह पर रहने दीजिए। तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन टू, अच्छा उसके साथ साथ एक काम और कर लेते हैं, ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं क्या, थ्री तीन थ्री थ्री नाइन, नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, यानी थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन को लिख सकते हैं और इसकी power x is equal to nine upon three to the power x, ठीक है। तो ये हो गया आपका three to the power three x, ऐसे में मल्टीप्लाई हो जाएगा, और इस थ्री एक्स को यहाँ लेके आ जाइए into three to the power x is equal to nine. अब इस नाइन को भी मैं नाइन नहीं लिखता हूँ, इस नाइन को भी मैं थ्री का स्क्वायर लिख देता हूँ, ठीक है, समझ में आया। अब यहाँ पे दो प्रॉपर्टीज लगेंगी। पहली प्रॉपर्टी कि अगर दो बेस सेम हो और उनकी पावर उस कंडीशन में ऐड हो जाती है, यानी ये हो जाएगा three to the power three x plus x, ये दोनों पावर ऐड हो गई अगर बेस सेम होगा तो, इज इक्वल टू थ्री का स्क्वायर है। अब दूसरा दूसरी प्रॉपर्टी क्या कहती है, दूसरी प्रॉपर्टी हमसे ये कहती है कि अगर जो आपका बेस है वो सेम है और दोनों इक्वल में है तो उसकी पावर्स भी इक्वल हो जाती है, यानी three x plus x is equal to two हो जाएगा। दोनों प्रॉपर्टी याद रखिएगा। थ्री एक्स प्लस एक्स हो जाएगा आपका four x is equal to two, यानी एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा टू अपॉन फोर, यानी एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन टू, और यही आपका आंसर होगा क्योंकि x की वैल्यू ही आपको निकालनी थी। Option number D is your answer, ठीक है। क्लियर है सभी को? नहीं है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका 272 स्क्वायर माइनस 128 का स्क्वायर का वर्गमूल ज्ञात करिए। अभी क्वेश्चन यहाँ पे गलत है, क्वेश्चन पहले भी एक बार आया था, ये क्वेश्चन यहाँ पे मिसप्रिंटेड हो गया है। ये जो स्क्वायर है ये अंदर होना चाहिए, ठीक है, स्क्वायर अंदर होना चाहिए और बाहर से ब्रैकेट क्लोज होना चाहिए, ठीक है। तो क्वेश्चन है हमारा 272 का स्क्वायर माइनस 128 का स्क्वायर, ये हमको निकालना है। अब हम क्या कर सकते हैं, हम दो काम कर सकते हैं। पहला काम ये कर सकते हैं कि 272 का स्क्वायर हमने निकाल दिया, यानी 272 इंटू 272 किया, फिर 128 इंटू 128 किया, दोनों को माइनस कर दिया। अगर आप वहां पे फॉर्मूला भूल जाते हो तो आप ऐसे ही करना। क्या करना है हमें, सबसे पहले हमें करना है 272 को 272 से मल्टीप्लाई और फिर इसका आंसर लिखना है। फिर हमें करना है 128 इंटू 128 को मल्टीप्लाई और इसका आंसर लिखना है और फिर दोनों को माइनस कर देना है। लेकिन ये एक लॉन्ग प्रोसीजर है। अगर हमें इसको शॉर्टकट में करना है तो हम एक फॉर्मूला लगा सकते हैं जिसको हम कहते हैं A square minus B square, यानी A plus B into A minus B. ठीक है, समझ में आया? A plus B minus into A minus B. तो यहाँ पे ए जो होगा वो 272 होगा और जो बी होगा वो 128 होगा, यानी ए प्लस बी यानी 272 प्लस 128, एक bracket close, A plus B, दूसरा ए माइनस बी यानी 272 माइनस 128। ऐड करेंगे 8 और 2 10 कैरी 1, 7 और 2 9 और 1 10 कैरी 1, 2 और 1 3 और 1 4, ये आ गया आपका 400 इंटू 8 और 4 12, ठीक है, 6 में से 2 गया 4 और ये आ गया आपका कितना 1। ठीक है, ये हमारा आंसर नहीं आया है अभी, क्योंकि हमें अभी बोला गया कि इसका आपको वर्गमूल भी निकालना है। वर्गमूल निकालना है का मतलब इसको आपको अंडररूट के अंदर रखना है। आसान हो गया। 400 अगर अंडररूट के अंदर है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी 20, क्योंकि 420 का स्क्वायर होता है, 144 12 का स्क्वायर होता है, बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस जो है आपका आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी है तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा और वीडियो को शेयर भी जरूर करना। ठीक है, करीब 73 डेज से मैं क्लासेस ले रहा हूँ, तो उम्मीद करता हूँ कि क्लासेस आपको अच्छी जरूर लग रही होंगी। बहुत ही जल्द रीजनिंग की भी स्टार्टिंग होने वाली है, रीजनिंग भी आप लोग पढ़ने वाले हो और नोटिफिकेशन आने का वेट मैं भी कर रहा हूँ। नोटिफिकेशन आते ही जो आपके अदर सब्जेक्ट हैं उनकी क्लासेस भी प्रॉपरली शुरू हो जाएंगी। Thank you so much for watching, bye bye, take care and see you tomorrow.